जय श्री कृष्णा मित्रों, जय माँ शमशान काली। कैसे हो आप? आशा करता हूँ बेहतर होंगे। आज मैं आपके समक्ष लेके आया हूँ वशीकरण करने का सबसे शक्तिशाली प्रचंड महा उपाय। इस उपाय के द्वारा आप किसी भी इंसान को अपने वश में कर सकते हो। और आप सभी के लिए महत्वपूर्ण सूचना दे देता हूँ मैं, अगली वीडियो में आप सभी के लिए खुशखबरी आने वाली है। खुशखबरी ये होगी, काफ़ी समय से लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं कि मुझे भी तंत्र मंत्र सीखना है। तो अब जो भी लोग इच्छुक हैं तंत्र मंत्र सीखने के लिए, वो लोग संपर्क कर सकते हैं। और तंत्र मंत्र यंत्र वशीकरण काले जादू की सही जानकारी के लिए और ढोंगी पाखंडी लोगों से बचने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। आज जो मैं आपके समक्ष ये उपाय लेके आया हूँ, ये उपाय आप किसी भी मंगलवार से कर सकते हैं। सब प्रथम तो आप मंत्र सुने। मंत्र इस प्रकार है: ओम पीर बजरंगी राम लक्ष्मण के संगी, जहाँ जहाँ जाए फतेह के डंके बजाए, नाम को मोह के मेरे पास ना लाए तो माता अंजनी का पूत ना कहलाए, दुहाई राम जानकी की। सब प्रथम तो आपको मंगलवार के दिन से ये उपाय आरंभ करना है। समय जो रहेगा वो रात्रि का रहेगा। उससे पहले आपको हनुमान मंदिर जाना है और हनुमान जी से प्रार्थना करनी है, हे हनुमान महाराज, मैं ये उपाय करने जा रहा हूँ, इसमें मुझे सफल बनाएं, और भोग चढ़ा दीजिएगा। मंगलवार की रात्रि को आपको एक लाल वस्त्र बिछाना है, चमेली के तेल का दीपक प्रज्वलित करना है, एक नारियल रखना है, नींबू रखना है, भोग में मिठाई रखिएगा और सात्विक आपको भोजन करना है। किसी भी तरह का आपको नशा नहीं करना, ब्रह्मचर्य का आपको पालन करना है और इस मंत्र का आपको रोजाना तीन माला जाप करनी है ग्यारह दिनों तक। ग्यारह दिन में ये आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा। मंत्र सिद्ध हो जाने के बाद आप कोई भी मिठाई लीजिएगा, इस मंत्र का इक्कीस बार जाप करके फूंक मार दीजिएगा और जिस भी इंसान को आप वो मिठाई खिलाएंगे वो इंसान आपके प्रति आकर्षित होगा, आपके वो वश में हो जाएगा। और यदि आप उस इंसान को कुछ खिला पिला नहीं सकते तो आप मंत्र में मैंने जहाँ पे नाम का उच्चारण किया है उस स्थान में उसका नाम जाप करना है और आपको ये उपाय इकतालीस दिन लगातार करना है। बिना कुछ खिलाए पिलाए भी आप वशीकरण कर सकते हो, लेकिन वो इकतालीस दिन आपको उपाय करना होगा लगातार। और यदि आप चाहते हैं मैं इससे भी आसान आपके समक्ष उपाय लेके आऊँ तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और उपाय में आपको किसी भी तरह की कोई समस्या आती है तो आप कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आप चाहते हैं मेरे द्वारा कोई कार्य करवाना और यदि आप चाहते हैं कि मेरे द्वारा उपाय लेकर सफल होना तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही। जय श्री कृष्णा, जय माँ शमशान काली।